नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शहरों जैसी सुविधा अब मिलेगी गांवों में भी। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की उपस्थिति पर ऐसे रखी जाएगी नजर। बिहार प्रशासनिक सेवा के चौवन अधिकारी बने IAS. नए साल के जश्न को लेकर ट्रेनें हुई फुल। रिंकू सिंह ने तूफानी पारी खेलने के बाद इस वजह से मांगी माफी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार प्रशासनिक सेवा के चौवन अधिकारी बने IAS. कार्मिक एवं लोक शिकायत मंत्रालय के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार प्रशासनिक सेवा के चौवन अफसरों को IAS में प्रोन्नति दी गई है। ऐसे में अब बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा इन्हें पदस्थापित किए जाने की अधिसूचना जारी की जाएगी। मालूम हो कि जिन भी चौवन अफसरों को IAS में प्रमोशन दिया गया है उसमें 2020 बैच के 25, 2021 बैच के 21 और 2022 बैच के 8 अधिकारी शामिल है, जिनमें से कुछ के नाम सुशील कुमार, किशोरी चौधरी, पुरुषोत्तम पासवान, उज्जवल कुमार सिंह, विनय कुमार राय, नरेश झा, रजनीकांत, शशांक शेखर सिन्हा, उपेंद्र प्रसाद, अरुणाभ चंद्र वर्मा, गीता सिंह, अरुण कुमार झा, संजय कुमार, नंदकिशोर शाह, निशीत वर्मा, सुधांशु कुमार सिंह, संजय कुमार, संगीता सिंह, अनिल कुमार ठाकुर, मुकेश कुमार, गौतम पासवान, रंजीत कुमार, कल्पना कुमारी व प्रवीण कुमार है। नए साल के जश्न को लेकर ट्रेनें हुई फुल। नए साल की शुरुआत होने में अब बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में कई लोग अपना नया साल मनाने के लिए किसी पर्यटन स्थल पर जाने की तैयारी कर रहे हैं, जिस वजह से ट्रेनों में भीड़ का माहौल है। बता दें कि पर्यटक ट्रेन में सफर कर Delhi, Mumbai, Goa, Puri और Chandigarh होते हुए Shimla पहुंचने की तैयारी कर रहे हैं। मालूम हो कि यही वजह है कि बिहार की राजधानी पटना से खुलने वाली Tejas Rajdhani Patliputra LTT Patna Puri Patna Vasco da Gama express में फुल ऑक्यूपेंसी है और वेटिंग सौ के पार पहुंच गई है। ट्रेनों में 25 दिसंबर से 29 दिसंबर तक फुल ऑक्यूपेंसी है। बता दें कि 25 दिसंबर को जिन ट्रेनों में वेटिंग है उनमें गाड़ी संख्या एक दो तीन नौ तीन संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक दो तीन नौ दो श्रमजीवी एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक दो तीन शून्य नौ Tejas Rajdhani एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक दो एक चार दो Patliputra LTT एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक दो सात चार दो वास्को द गामा एक्सप्रेस और गाड़ी संख्या एक आठ चार पाँच शून्य पटना Puri एक्सप्रेस के नाम शामिल हैं। टीचर बहाली के लिए रद्द हुई परीक्षा की तारीख का कर दिया ऐलान। बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से अधिसूचना जारी कर सीतामढ़ी के एक केंद्र पर रद्द हुई शिक्षक भर्ती परीक्षा की नई तारीख का ऐलान कर दिया गया है, जिसके मुताबिक अब यह परीक्षा 18 दिसंबर 2023 को आयोजित की जाएगी। वहीं इसके अलावा सिवान के वेबलर इंटरनेशनल स्कूल में आयोजित 9 दिसंबर की परीक्षा को भी रद्द कर दिया गया था। ऐसे में यह परीक्षा भी अब 18 दिसंबर को आयोजित की जाएगी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि यह दोनों परीक्षा अब बिहार की राजधानी पटना कमला नेहरू उच्च माध्यमिक विद्यालय गर्दनी बाग में आयोजित करवाई जाएगी। इस परीक्षा को लेकर एडमिट कार्ड 14 दिसंबर को जारी किया जाएगा। वहीं अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर एक घंटे पूर्व यानी 11 बजे पहुंचना होगा।
सीएम नीतीश ने छिहत्तर दशमलव तीन छह करोड़ की योजनाओं का किया शिलान्यास। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज शिवहर दौरे पर पहुंचे, जहां उन्होंने कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा सबसे पहले समाहरणालय परिसर में अधिष्ठापित पंडित रघुनाथ झा की प्रतिमा का अनावरण कर पुष्पांजलि अर्पित किया गया। इसके बाद उन्होंने परिसदन में तीन दशमलव एक शून्य करोड़ की लागत से बनने वाले भवन का शिलान्यास किया। फिर इसके बाद उन्होंने शहर से सटे रसीदपुर में तीन करोड़ अड़सठ लाख की लागत से निर्मित न्यू बस स्टैंड का उद्घाटन किया। इसके साथ ही उन्होंने जगदीश नंदन पथ को जल जमाव से मुक्ति दिलाने के लिए बुड़कों से तैयार किए जाने वाले ड्रेनेज सिस्टम कार्य के भी शिलान्यास किया। इसके बाद सीएम नीतीश शिवहर के देकुली धाम भी पहुंचे, जहां उन्होंने जिले के एकमात्र ऐतिहासिक और पौराणिक स्थल देकुली धाम का जीर्णोद्धार कार्य का शिलान्यास किया। शहरों जैसी सुविधा अब मिलेगी गांव में भी। बिहार के गांव में भी शहरों जैसी सुविधा मिल सके, इसके लिए बिहार सरकार के द्वारा छठे वित्त आयोग की अनुशंसा पर वित्तीय वर्ष 2023-24 में ग्राम पंचायतों को साढ़े छह हजार करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे, जिसका इस्तेमाल पंचायतों के मुखिया के द्वारा अपने गांव के विकास कार्यों के लिए किया जाएगा और शहर जैसी बेसिक सुविधा लोगों को दी जाएगी, जिसमें खेल के मैदान, गार्डन में open gym, solar street light, शवदाह गृह, बस और ऑटो स्टैंड, यात्री शेड जैसी सुविधाएं शामिल है। मालूम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार छठे वित्त आयोग की अनुशंसा पर राज्य सरकार के द्वारा वित्तीय वर्ष 2021 से 22 से 2024 से 25 के बीच ग्राम पंचायतों को कुल उनतीस हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए देने हैं, जिसमें से साल 2023-24 में 6,600 करोड़ रुपए दिए जाएंगे और फिर अगले साल 2024-25 में 8,000 करोड़ रुपए ग्राम पंचायतों के लिए जारी किए जाएंगे। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की उपस्थिति पर ऐसे रखी जाएगी नजर। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति तो कर दी गई है, वहीं अब नियुक्त हुए शिक्षकों की उपस्थिति पर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा कड़ी नजर रखी गई है। मालूम हो कि अब शिक्षकों की उपस्थिति रजिस्टर के माध्यम से नहीं बल्कि बायोमेट्रिक्स के माध्यम से ली जाएगी, जिसकी शुरुआत पहले चरण के तहत राज्य में 4602 स्कूलों में की जाएगी और साथ ही विभाग की ओर से सभी हाई और इंटरमीडिएट स्कूलों को इंटरनेट सुविधा भी मुहैया कराई जाएगी। इन कामों को पूरा करने के लिए विभाग की ओर से एजेंसी का चयन कर लिया गया है और साथ ही इस बारे में राज्य के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को अवगत करा दिया गया है। Bihar Panchayat उपचुनाव में कई पद को किया गया रद्द। Bihar Panchayat उपचुनाव का बिगुल बज चुका है। इसी कड़ी में राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से यह जानकारी दी गई है कि पंचायत उपचुनाव हेतु कुल 1675 पदों पर निर्वाचन कराया जाना है, मगर मतदाता सूची में त्रुटि होने के कारण कुछ जिलों में चार पदों का निर्वाचन रद्द कर दिया गया है, जिसमें कटिहार जिले के ढंडखोड़ा प्रखंड के डंड पंचायत में सरपंच पद के निर्वाचन को रद्द कर दिया गया। तो वहीं इसके अलावा बेगूसराय के नवाकोठी प्रखंड के हसनपुर बागर में ग्राम कचहरी सरपंच पद, बेगूसराय के डंडारी प्रखंड के कटरमाला में पंच पद, वैशाली के महुआ प्रखंड के चकमजाहिद पंचायत के मुखिया पद और दरभंगा जिले के सिहवारा प्रखंड के हरिहरपुर पश्चिमी पंचायत के पद के निर्वाचन को रद्द कर दिया गया है।
अब तेज रफ्तार में गाड़ी चलाना पड़ेगा महंगा। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो तेज रफ्तार में गाड़ी चलाते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा सड़क सुरक्षा के तहत तेज रफ्तार गाड़ियों पर लगाम कसने के लिए सभी सड़कों पर ऑटोमेटिक ओवर स्पीड उपकरण लगाया जाएगा ताकि गाड़ियों की रफ्तार पर निगरानी की जा सके और तेज वाहन चालकों से जुर्माना भी वसूला जा सके। बता दें कि मार्च तक राज्य की सभी सड़कों और शहरों में लगाया जाएगा जो सेंसर से काम करेगा। मालूम हो कि इस उपकरण को सड़कों के अलावा सभी जिलों के बॉर्डर और टोल प्लाजा पर भी लगाया जाएगा ताकि गाड़ियों की पहचान करने में किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। वहीं इन सबके अलावा विभाग की ओर से राज्य के सभी जिलों से ओवर स्पीड के कारण होने वाली सड़क दुर्घटनाओं को लेकर रिपोर्ट भी मांगी गई है। लखीसराय के कजरा सोलर प्लांट से रोशन होगा बिहार। लखीसराय के कजरा में एक हजार आठ सौ दस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए की लागत से स्थापित किए जा रहे सोलर पावर प्लांट से न सिर्फ दिन में एक सौ पचासी मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा, बल्कि बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली के माध्यम से देर शाम पिक आवर में भी पैंतालीस दशमलव पाँच शून्य मेगावाट बिजली की आपूर्ति की जा सकेगी। बता दें कि सोलर पावर बता दें कि सोलर पावर प्लांट को Bihar state power generation company के द्वारा स्थापित किया जा रहा है। मालूम हो कि इसको लेकर ऊर्जा विभाग के द्वारा परियोजना लागत की 80 फीसदी राशि यानी एक हजार चार सौ अड़तालीस दशमलव दो सात करोड़ विभिन्न वित्तीय संस्थानों से ऋण स्वरूप लिए जाने तथा 20 प्रतिशत राशि तीन सौ बासठ दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए राज्य सरकार से पूंजीगत निवेश के रूप में इक्विटी स्वरूप में प्राप्त किए जाने की मंजूरी दे दी है। बता दें कि इस परियोजना से संबंधित फिजिबिलिटी रिपोर्ट और DPR consultant Messrs Gujarat energy and management institute के द्वारा पूरा किया जा रहा है। दाखिल खारिज के लंबित मामले को लेकर नीतीश के मंत्री ने दिया यह संदेश। विभागीय आंकड़ों के अनुसार बिहार में अंचल कार्यालय स्तर पर ऑनलाइन प्राप्त हुए दाखिल खारिज से जुड़े आवेदनों को बिना किसी सटीक कारण के अस्वीकृत करने और लापरवाही के कारण आवेदनों का निष्पादन निर्धारित समय पर नहीं करने के कारण इससे जुड़े करीब सात लाख पचास हजार मामले लंबित है। ऐसे में लंबित मामलों को लेकर बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री आलोक कुमार मेहता के द्वारा सीओ समेत सभी पदाधिकारियों को सख्त निर्देश देते हुए कहा गया है कि इसमें गड़बड़ी या लापरवाही पर सख्त कार्रवाई की जाए और लंबित आवेदनों की संख्या जल्द से जल्द कम की जाए। मालूम हो कि विभाग का लक्ष्य है कि अगले दो महीनों में लंबित मामलों की संख्या छह लाख के अंदर ले आई जाए। IPS Aditya Kumar से ईओयू ने आठ घंटे तक की पूछताछ। आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू के द्वारा बीते दिन गया के पूर्व एसएसपी और 2011 बैच के IPS अधिकारी Aditya Kumar से करीब आठ घंटे तक पूछताछ की गई। इस दौरान ईओयू के द्वारा कई सवाल पूछे गए, पर Aditya Kumar के द्वारा अपने ऊपर लगे हर आरोपों से इनकार किया गया। वहीं इस दौरान ईओयू के द्वारा Aditya Kumar से पूछताछ के बाद उनका पुराना मोबाइल भी मांगा गया, जिस पर Aditya Kumar के द्वारा कहा गया कि मोबाइल फोन कहीं गुम हो गया है।
इसके साथ ही Aditya Kumar के द्वारा अभिषेक अग्रवाल से दोस्ती की बात भी खारिज की गई और उससे सामान्य जान पहचान बताया गया। उन्होंने तत्कालीन डीजीपी को पैरवी वाला फोन कराने के सवाल पर जवाब देते हुए कहा कि मैंने ऐसा नहीं किया, इससे मुझे कोई फायदा होने वाला नहीं था। अगर फायदा होता तो आज मेरे ऊपर चल रही विभागीय कार्यवाही बंद हो जाती। उन्होंने कहा कि मेरे विरुद्ध अभियोजन चल रहा है। कंटेनर से 50 लाख की शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले हमें सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला उत्तर प्रदेश बिहार सीमा पर स्थित मांझी चेक पोस्ट की है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए एक कंटेनर से 50 लाख रुपए की शराब बरामद की गई है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। इस बारे में उत्पाद अधीक्षक रजनीश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि यह कार्रवाई गुप्त सूचना के आधार पर की गई है। मांझी चेक पोस्ट पर जब इस कंटेनर को चेक किया गया तो स्कैनर मशीन में बोतल दिखाई पड़ी। जब कंटेनर को खोलकर तलाशी ली गई तो भारी मात्रा में शराब लदी हुई मिली। शराब की कीमत लगभग 50 लाख रुपए है। मौके से कंटेनर ड्राइवर को भी गिरफ्तार किया गया है। मुजफ्फरपुर से सोने का मुकुट व चांदी का तीर धनुष लेकर पैदल अयोध्या जाएंगे भक्त। 30 जनवरी को बिहार के मुजफ्फरपुर से 501 भक्तों का जत्था प्रभु राम के लिए सोने का मुकुट, चांदी का तीर धनुष, अंग वस्त्र, चरण पादुका, मां सीता के लिए 16 श्रृंगार सामग्री और सभी पौराणिक स्थलों की मिट्टी को लेकर अयोध्या के राम मंदिर के लिए रवाना होंगे, जहां ये सभी वस्तुएं श्री राम को समर्पित किया जाएगा। बता दें कि इस यात्रा का आयोजन नील सेना के द्वारा किया जा रहा है, जिसमें बिहार के कई जिलों के लोग शामिल होंगे। वहीं इस यात्रा में बड़ी संख्या में महिलाओं की भी भागीदारी होगी। मालूम हो कि महिलाएं रास्ते भर एक चुटकी सिंदूर दान करे, सीता का सम्मान करे का आवाहन कर सिंदूर जमा करेंगी। बता दें कि इस यात्रा की शुरुआत गरीबनाथ मंदिर से 30 जनवरी को शुरू होगी, जो कि 13 फरवरी को अयोध्या पहुंचने पर खत्म होगी। वाराणसी में मुख्यमंत्री की रैली पर गिरिराज सिंह ने दी चेतावनी। 24 दिसंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वाराणसी में रैली करने वाले हैं। ऐसे में इसको लेकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा गया कि उनका अंत उसी दिन हो गया जब उन्होंने विधानसभा और विधान परिषद में व्याख्यान दिया, महिलाओं का अपमान किया और कामसूत्र के नए लेखक बन गए। उन्होंने उसी दिन अपनी प्रतिष्ठा खो दी। उन्होंने कहा कि किसी की रैली को भी रोका नहीं जा सकता, लेकिन मैं नीतीश कुमार से आग्रह करता हूं कि अगर उनमें साहस है तो वह वाराणसी में नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ने की घोषणा करे। अगले लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार के लिए कुछ भी शेष नहीं बचा है। रिंकू सिंह ने तूफानी पारी खेलने के बाद इस वजह से मांगी माफी। बीते दिन साउथ अफ्रीका के खिलाफ सेंट जॉर्ज पार्क के मैदान पर खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी में भारतीय टीम को पांच विकेट से हार का सामना करना पड़ा।
हालांकि इस मैच में रिंकू सिंह के द्वारा महज उनतालीस गेंदों में अड़सठ रन बनाते हुए अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर का पहला अर्धशतक बनाया गया, लेकिन फिर उन्होंने माफी भी मांगी। दरअसल बीसीसीआई के द्वारा एक वीडियो शेयर किया गया है जिसमें रिंकू सिंह माफी मांगते नजर आ रहे हैं। बता दें कि रिंकू सिंह के द्वारा बीते दिन उन्नीसवें ओवर में एडन मार्करम की गेंद पर ऐसा सिक्स लग जमाया गया जो सीधा मीडिया बॉक्स के शीशे पर जाकर लगा, जिसके बाद उन्होंने इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उन्हें विकेट को समझने में थोड़ा समय लग रहा था, लेकिन एक बार उस पर सेट होने के बाद उन्होंने कई शॉट्स लगाए। रिंकू ने कहा कि सूर्या ने उन्हें सपोर्ट किया और कहा कि पैनिक मत कर और अपना नेचुरल गेम खेल। उनकी बातों का मुझे फायदा मिला। उन्होंने कहा कि मुझे तो ये पता भी नहीं चला कि ऐसा हुआ, मैं इसके लिए सॉरी बोलता हूँ। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, लखीसराय के कजरा सोलर प्लांट को स्थापित करने पर लगने वाली लागत कितनी है? ऑप्शन ए एक हजार आठ सौ दस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए, ऑप्शन बी दो हजार दो सौ बाईस दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए, ऑप्शन सी तीन हजार चार सौ छप्पन दशमलव दो एक करोड़ रुपए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक हजार आठ सौ दस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए। अगला सवाल, Bihar Panchayat उपचुनाव में कितने पद को रद्द किया गया है? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चार। अगला सवाल, टीचर बहाली के लिए सीतामढ़ी और सिवान में रद्द हुई परीक्षा कब आयोजित की जाएगी? ऑप्शन ए चौदह दिसंबर, ऑप्शन बी पंद्रह दिसंबर, ऑप्शन सी सोलह दिसंबर, ऑप्शन डी अठारह दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अठारह दिसंबर। अगला सवाल, मुजफ्फरपुर से पाँच सौ एक भक्तों का जत्था अयोध्या के लिए कब रवाना होने वाले हैं? ऑप्शन ए अठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस, ऑप्शन बी अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस, ऑप्शन सी तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, ऑप्शन डी बारह फरवरी दो हज़ार चौबीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। अगला सवाल, रिंकू सिंह के द्वारा साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में कितने रन बनाए गए? ऑप्शन ए उनतालीस, ऑप्शन बी अड़सठ, ऑप्शन सी पचहत्तर, ऑप्शन डी अस्सी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अड़सठ। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुमोद कुमार, धीरज कुमार, सदुल्लाह पलवी, बिट्टू कुमार, विपिन रजक, मोहम्मद सकीर हुसैन, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, सना परवीन कुमार, कौशल सिंह, बाबूलाल मरांडी, नौशद राजा, विनोद कुमार, रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार रिंकू सिंह के मौजूदा फॉर्म को देखते हुए क्या उन्हें टी ट्वेंटी विश्व कप में खिलाया जाना चाहिए या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।